हेलो बच्चों, मैं सत्यम सर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे physics gyaan mukesh nayak चैनल पर। तो चलो टू मार्क्स न्यूमेरिकल की सीरीज में आज हम लोग देखने वाले न्यूमेरिकल, देखिए जो कि रहेगा थ्योरम पर, जो हम लोग दो थ्योरम्स पढ़ते हैं, पैरेलल एक्सिस थ्योरम और परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए न्यूमेरिकल। क्या बोल रहा है, calculate the moment of inertia of a solid sphere of mass 10 kg। Moment of inertia find करना है सॉलिड स्फीयर का जिसका मास 10 kg है, रेडियस 0.5 मीटर है, rotating about an axis passing through a point at a distance of 0.4 metre. 0.4 metre के डिस्टेंस पर फाइंड करना है। अबाउट सेंट्रॉइडल एक्सिस बोलता एक्सिस तो हम लोग डायरेक्ट फार्मूला यूज कर लेते, बट नहीं, ये अलग चीज बोल रहा है। तो अभी देखते हैं गिवन डेटा क्या क्या है। गिवन डेटा है Moment of Inertia, मास कितना है स्फीयर का 10 kg, okay, then radius दिया है r equals to 0.5 metres, then next distance, कितने डिस्टेंस से निकालना है। तो देखो अगर ये इस तरह का डायग्राम है आपका, इस तरह के डायग्राम में आपका centroidal axis, axis passing through centre, और आपको इस एक्सिस से निकालना है जिसका डिस्टेंस उसने दिया है 0.4 मीटर्स। ओके, ये हुआ आपका सेंटर। ओके, तो आप जो लिखते हो, हम लोग टू फाइंड लिख लेंगे। अभी मैंने एक दो लाइन छोड़े वहां लिखने के लिए। टू फाइंड क्या, हमें Moment of Inertia चाहिए। ये एक्सिस को आप सी कह दो, सेंटर, तो इसके अबाउट Moment of Inertia हो जाएगा आईसी, और ये कोई एक पॉइंट ओ है, इसके अबाउट हो जाएगा आईओ, जो कि हमें फाइंड करना है। IO is equals to हमें पता है IC plus M H square होता है। हाँ यस सर, तो ये जो एच है ना, ये रहेगा आपका 0.4 मीटर्स। अच्छा, तो टू फाइंड आई ओ है तो और फॉर्मूला भी आ गया इसमें। तो चलो यार बिना समय का वैल्यूज पुट करते हैं। वैल्यूज पुट करने से पहले मैंने देख लिया है कि सभी एसआई यूनिट्स में है तो प्रॉब्लम नहीं आएगा। I naught is equals to I C होता है स्पीयर के लिए two by five M R square plus ये एम एच स्क्वायर रहेगा। अच्छा, कैलकुलेशन इजी है इसका, बस अच्छे से ध्यान दीजिए। टू बाई फाइव, एम का वैल्यू है टेन, आर का स्क्वायर है, आर है जीरो पॉइंट फाइव, मतलब ये हो जाएगा zero point five into zero point five. Okay, no problem sir. Plus M H, M दिया है टेन और एच है जीरो पॉइंट फोर, तो उसका square zero point four into zero point four. Sir ऐसा क्यों लिख रहे हो, कैलकुलेशन इजी होगा। देखिए ये टेन और ये पॉइंट कैंसिल, अभी क्या बचा है यहाँ पर, ये फाइव और ये फाइव कैंसिल, इसीलिए अभी पॉइंट फाइव इंटू टू, आधे का डबल कर दो तो वो वन हो जाएगा। प्लस इधर देखिए ये टेन और ये पॉइंट कैंसिल, फोर फोर जा सिक्सटीन, और ये सिक्सटीन में एक पॉइंट तो वैसे ही बचा है, one plus one point six. Yes, देखिए कैलकुलेशन बहुत ईजी है। आई नॉट का वैल्यू आपका आ चुका है वन प्लस वन पॉइंट सिक्स हो जाएगा two point six K G metre square.
ये हो गया आपका फाइनल आंसर इस न्यूमेरिकल का। तो उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। तो ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में अगला न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है। Thank you, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।